नमस्कार, Competition Community के कॉम्प्रिहेंसिव current affairs प्रोग्राम में मैं पुखराज करता हूं एक बार फिर से आप सभी का स्वागत। बहुत दिन हो गए थे, लगभग डेढ़ महीना मेरा कोई वीडियो current affairs का नहीं आया था, तो अनेक प्रकार की चर्चाएं जो है वो यूट्यूब पर हुई। ठीक है, सबका थीम यही था कि पुखराज सर का वीडियो कब आएगा। तो यार सबसे पहले तो मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहूँगा कि मैं वीडियो नहीं बना पाया। इसका ये मतलब नहीं है कि मैं वीडियो बनाना नहीं चाहता था, मैं चाहता था बनाना, बट कुछ ऐसे सर्कमस्टांसेस आ गए थे, कुछ ऐसी समस्याएं आ गई थी जिसके कारण मैं वीडियो नहीं बना पा रहा था। ठीक है, अच्छा आपके कमेंट्स भी मैं पढ़ता था, बट मैं रिप्लाई इसलिए नहीं कर पा रहा था क्योंकि मेरे को एक डेट नहीं ध्यान में आ रहा था कि मैं उस डेट से इन लोग को कमिट कर दूं कि मैं वीडियो बनाऊंगा ही बनाऊंगा करके। इसलिए मैं गलत कमिटमेंट नहीं करना चाहता था, सिर्फ इसलिए रिप्लाई नहीं कर रहा था। तो आप सभी से माफ़ी चाहूँगा कि मैंने आपके कमेंट्स का, का भी रिप्लाई नहीं किया, और कमेंट्स जो है उस सभी में रिप्लाई में जल्द ही जल्द ही या सून करके रिप्लाई हमारी ओर से किया गया था। ठीक, जहाँ तक मुझे याद है मई तक के current affairs को हम लोगों ने कर लिया था, जून का पूरा बाकी है और जुलाई का बाकी है आज तक का, मतलब लगभग लगभग मैं मान लूँ पंद्रह अट्ठारह दिन का जुलाई का। क्लियर है? मैं सबसे पहले इस वीडियो में एक से पंद्रह जुलाई 2022, 2022 तक के current affairs को मैं कवर करा रहा हूँ। वो इसलिए करा रहा हूँ मैं क्योंकि जो सबसे नया है वो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है फिलहाल, तो पहले जुलाई का कर दिया जाए। इसका ये मतलब नहीं है कि जून का नहीं होगा, जून का होगा। मैं एक वीडियो बनाऊंगा और जून के current affairs को उसमें डाल दूंगा। क्लियर है ये? तो इसके लिए आप लोग टेंशन मत लेना, मैं जल्द ही बनाऊंगा, कब तक मत पूछना, लेकिन जल्द ही बना के जून का डाल दूंगा। यहाँ से कंटिन्यू करेंगे जुलाई से आगे, फिर जैसे ही वीकली जो सिस्टम अपना चलता था वो वीकली सिस्टम चलता रहेगा। शनिवार इवनिंग को, शनिवार इवनिंग को हर बार मैं लेकर आता रहूँगा current affairs का प्रोग्राम। ठीक है, इस शनिवार को भी बनाना चाहता था लेकिन कुछ टेक्निकल समस्या आ गई जिसके कारण फिर से नहीं बना पाया। तो निखत मैडम अपनी आखिरी वीडियो में बोली ही थी कि पुखराज सर अगले शनिवार को वीडियो बनाएंगे। ठीक है, कुछ लोगों को लग रहा होगा भारी बात करत गा, पढ़ात लेती इस करके, चलो ठीक है, कुछ नहीं बोलता मैं, पढ़ा लेता हूँ। चलो आ गया क्या? खाली स्लाइड। खाली स्लाइड का क्या मतलब है आप सभी जानते हैं, खाली स्लाइड में क्या आने वाले हैं। तो एक साहित्यकार, चलिए, तो ये एक महिला साहित्यकार हैं, क्या नाम है इनका? तो नाम है तुलसी देवी तिवारी। क्या नाम है इनका? तो नाम है तुलसी देवी तिवारी। ये महिला साहित्यकार हैं। कोड क्या याद रखोगे? तो आपको पता होगा एक ना बहुत फेमस स्कूल है छत्तीसगढ़ में, केपीएस। तो केपीएस स्कूल जो है इसके सामने कब तक क्या लगाओगे? ठेला लगाओगे। तो केपीएस स्कूल के सामने कब तक क्या लगाना? ठेला लगाना है। ठीक है भाई। तो के से देखना, सबसे पहले है केजा, फिर है के से कमला, तो एक केजा दूसरा कमला। ठीक है। अब पी से देखिए, तो पी से क्या है? तो पहला है पिंजरा और परत दर परत। एस से क्या है? तो है सदर दरवाजा। कब तक से याद रखना, आखिर कब तक, और ठेला से याद रखना है मेला ठेला। समझ गए? तो साहित्यकार, महिला साहित्यकार क्या नाम है? तुलसी देवी तिवारी। क्लियर है? के से क्या है? केजा कमला, पी से पिंजरा परत दर परत, एस से सदर दरवाजा, कब तक बोले तो आखिर कब तक, और ठेला से है मेला ठेला। कोट क्या बताया था? केपीएस के सामने कब तक ठेला लगाओगे। क्लियर है? अब इसमें एक दो फैक्ट है, उसको याद रखना। चलो व्हाइट कलर से बना देता हूँ। सबसे पहले ये जो केजा है ना, ये सबसे इंपॉर्टेंट रचना है इनकी। किस भाषा में है? तो छत्तीसगढ़ी। केजा किस भाषा में है? छत्तीसगढ़ी। बाकी सब किस में है? तो हिंदी। बाकी सब किस में है? हिंदी में। अच्छा, ये जितनी रचनाएं इनकी मैंने आपको बताई, इसमें से एक कमला जो है ये क्या है? तो ये है एक नॉवेल, उपन्यास। अरे मीटत नहीं हैगा, उपन्यास। तो कमला उपन्यास है। बच गए जितने वो सब क्या हैं? तो कहानी संग्रह है। तो एक बार पूरा रिवाइज करा देता हूं। तुलसी देवी तिवारी साहित्यकार, ठीक। कोड क्या है? केपीएस के सामने कब तक ठेला लगाओगे? तो के से केजा कमला, पी से पिंजरा परत दर परत, एस से क्या है? सदर दरवाजा, कब तक? तो आखिर कब तक, और ठेला से है मेला ठेला। इसके बाद मैंने बताया केजा जो रचना है वो छत्तीसगढ़ी भाषा में है, बाकी सब हिंदी। और कमला जो है ये असल में उपन्यास है, अब बाकी सब बच गया, इवन केजा भी, वो सब क्या है? कहानी संग्रह। क्लियर है? तो I hope आपको प्रॉपर्ली समझ आ गया होगा। तो आइए बिना टाइम को वेस्ट करे स्टार्ट करते हैं, देखते हैं सबसे पहला न्यूज़। तो पौधा तुहर दुआर, इस योजना के अंतर्गत क्या किया जा रहा है, तो निशुल्क पौधा घर पहुंच सेवा के रूप में आपको दिया जा रहा है। क्लियर है ये? ठीक है। अब बेसिकली ये जो योजना है पौधा तुहर दुआर योजना, इस योजना की अगर मैं शुरुआत की बात करूँ ना तो लगभग जून 2021 में इसकी शुरुआत हुई। क्लियर है? कौन किए थे? तो हमारे वन मंत्री मोहम्मद अकबर जी। क्लियर है? उद्देश्य क्या था? तो हमारे राज्य के जो नागरिक हैं, जो बेसिकली हमारे राज्य के क्या हैं, सिटीजन्स हैं, इनको क्या करना, तो हमारा जो एनवायरनमेंट है इसके प्रति जागरूक करना या एनवायरमेंटली इनको कॉन्शियस बनाना। समझ में आया कि नहीं आया? और इसके लिए सरकार क्या करती थी, तो जिनको पौधा लगाना है तो एक संपर्क का नंबर दिया जाता है, उसमें संपर्क करोगे तो इनको क्या किया जाता है, निशुल्क पौधा दिया जाता था इस योजना के अंतर्गत। अब इस वर्ष क्या हुआ है ध्यान में रखेंगे, तो इस वर्ष वाली घटना को मैं ग्रीन में करता हूं, ठीक है। तो 1 जुलाई से 31 जुलाई, 1 जुलाई से 31 जुलाई क्या किया जाएगा, तो पौधों को निःशुल्क रूप से वितरित किया जाएगा। कौन-कौन से पौधा होंगे, तो आंवला, मुनगा, नींबू, गंगा इमली, काजू, सीताफल, अमरूद, आम, ऐसे फलदार पौधे दिए जाएंगे। एक व्यक्ति को अधिकतम 5 पौधा पहुंचाकर दिया जाएगा। इसका ये मतलब नहीं है कि उसको ज़्यादा पौधा चाहिए तो नहीं मिलेगा, उसके लिए अलग से प्रोसीजर है, वो भी मिल जाएगा, कोई दिक्कत का बात नहीं है। और इसी के अंतर्गत क्या किया गया है, तो दक्षिण कोंडागांव जो वन मंडल है, फॉरेस्ट डिवीजन है, उसमें क्या किया गया है, तो कोंडागांव नगर पालिका क्षेत्र में निःशुल्क पौधा वितरण का शुभ आरंभ किया गया। क्लियर है ये? ठीक, तो अच्छे से समझिएगा इस न्यूज़ में हमने क्या देखा है। सबसे पहले पौधा तुम्हार द्वार योजना शुरुआत और उसके बाद किसके द्वारा, ठीक। उद्देश्य क्या था, तो मैंने बताया नागरिकों को एनवायरमेंटली कॉन्शियस बनाना, ठीक है। एनवायरनमेंट मतलब क्या कहोगे जी हिंदी में, तो उसके प्रति क्या करना, जागरूक बनाना, कॉन्शियस बनाना, ठीक है। अच्छा, और उसके बाद इस वर्ष में मैंने बताया है 1 जुलाई से 31 जुलाई तक क्या किया जा रहा है, निःशुल्क पौधा वितरण किया जा रहा है। तो जो हमारे सिटीजन हैं, नागरिक हैं, इनको एनवायरनमेंट के प्रति जागरूक कैसे बनाना है, तो इनको पौधा देना है, ठीक है। निःशुल्क देंगे पौधा ताकि ये लोग क्या करें, उसका रोपण करें, उस पौधे को लगाएं, जिससे क्या होगा, तो ग्रीनरी बढ़ेगा, ठीक है। और इससे हम लोग का जो वातावरण है इसमें शुद्धता भी आएगी। तो इसके अंतर्गत क्या किया जा रहा है, निःशुल्क पौधे का वितरण किया जा रहा है। इस साल क्या है, अधिकतम 5 पौधा दिया जा रहा है एक व्यक्ति घर पहुंचाकर, लेकिन ज़्यादा भी मिल सकता है संपर्क करने पर। कैसा कैसा पौधा है तो आंवला, मुनगा, नींबू, गंगा इमली, काजू, सीताफल, अमरूद, आम, ये सब फलदार पौधा दिया जा रहा है। क्लियर है। और उसके बाद इसी के अंतर्गत मैंने बताया दक्षिण कोंडागांव वन मंडल, साउथ कोंडागांव फॉरेस्ट डिवीजन के अंतर्गत क्या आता है, कोंडा, कोंडागांव नगर पालिका, कोंडागांव म्युनिसिपल काउंसिल ना, कॉरपोरेशन नहीं कर देना। इस क्षेत्र में निःशुल्क पौधा वितरण जो है इसका क्या किया गया है, शुभ आरंभ किया गया है। प्री और मेंस के क्वेश्चन देखोगे तो इस योजना के ऊपर मेंस में क्वेश्चन दे देगा। क्लियर है ये थर्टी वर्ड्स में, तब पेपर नंबर पाँच में आ जाएगा ये। ठीक है, पेपर नंबर पाँच में जो पहला भाग है छत्तीसगढ़ की अर्थव्यवस्था, उससे संबंधित है, इकोनॉमी से। पेपर नंबर पाँच में भूगोल वाले सेक्शन में भी जो पार्ट थ्री है छत्तीसगढ़ का भूगोल, उसमें भी दे सकता है चाहे तो, या आप इसको किस में यूज़ कर सकते हो तो ऐसे में भी यूज़ कर सकते हो, मतलब निबंध वाले सेक्शन में भी ये काम में आ जाएगा आपके। फैक्ट के तौर पर कहोगे तो पूछ सकता है भैया कहाँ से शुरू किए हैं, तो इस जगह का आप नाम जो है उसको ध्यान में रखिएगा। डन, चलो आगे बढ़ जाते हैं। अब अगला न्यूज़ क्या है, तो छत्तीसगढ़ सिविल सर्विसेज महिला हॉकी की जो टीम है उसने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो सिविल सर्विसेज प्रतियोगिता के अंतर्गत क्या हुआ था, भोपाल मध्य प्रदेश जानते हो आप लोग, उसमें इक्कीस जून, ट्वेंटी फर्स्ट जून से लेकर तीस जून तक हॉकी प्रतियोगिता का आयोजन किया गया था, हॉकी टूर्नामेंट किया गया था। इसमें छत्तीसगढ़ सिविल सर्विसेज की जो महिला हॉकी टीम है उसको क्या मिला है, तो ब्रॉन्ज मेडल। थर्ड वाला, फर्स्ट वाला गोल्ड मेडल होता है, दूसरा क्या होता है सिल्वर, तीसरा होता है क्या ब्रॉन्ज। हिंदी में क्या क्या बोलते हैं, सबसे पहले स्वर्ण, फिर रजत और फिर कांस्य पदक। ठीक है, भोपाल जो मेजबान था उसको हमने बारह जीरो से हराया है, खतरनाक टाइप से देख ले रहो भैया तुमन है। ठीक है, अच्छा पिछले वर्ष भी ये टूर्नामेंट हुआ था और इसमें छत्तीसगढ़ की जो टीम थी उसको क्या मिला था, चौथा स्थान मिला था। ठीक है, यही महिला हॉकी की टीम को। ठीक, और फेयर प्ले अवार्ड भी जीते थे ये लोग पिछले साल। क्लियर है। अगर इस टॉपिक के इंपॉर्टेंस की मैं बात करूं तो प्री पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। आपको सीधा सीधा पूछेगा ये जो टूर्नामेंट है कहाँ हुआ, कब से कब तक हुआ, छत्तीसगढ़ के, छत्तीसगढ़ को के नहीं, छत्तीसगढ़ को कौन सा मेडल मिला और किस टीम को मिला या किस खेल में मिला। तो ऐसे चार पांच प्रकार के प्री के क्वेश्चंस जो हैं इस टॉपिक से आ सकते हैं। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से आप इसको ऐसे में खेल से संबंधित अगर कोई ऐसे आएगा ना तो उसमें लिख सकते हैं। ठीक, चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगला क्या है, हमर लैब। हमर लैब बेसिकली क्या है, तो जिला और जो सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र, जिला अस्पताल, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल, सामुदायिक पब्लिक स्वास्थ्य हेल्थ और सेंटर केंद्र। यहाँ पर सस्ते दरों पर क्या किया जा रहा है तो विभिन्न तरह की जांच की सुविधा उपलब्ध कराई जा रही है। किसके माध्यम से? हमर लैब के माध्यम से। ठीक है, तो नेशनल हेल्थ मिशन, राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन और छत्तीसगढ़ द्वारा हमर लैब चलाया जा रहा है। और यहाँ पर क्या किया जाता है तो बहुत ही सस्ते दरों पर टेस्टिंग की सुविधा उपलब्ध है। टेस्टिंग क्यों ज़रूरी है? तो बीमारी का डायग्नोसिस पहले होता है, उसके बाद ही क्या करते हैं तो बीमारी जो है उसका ट्रीटमेंट किया जा सकता है। तो इसी दृष्टिकोण से सबसे पहले क्या किया गया था, Raipur में, ठीक, फरवरी 2020 में इसको एक पायलट के तौर पर क्या किया गया था, चालू किया गया था पायलट प्रोजेक्ट के तौर पर। बाद में यह डिसाइड किया गया कि इसे हम जितने जिले का अस्पताल हैं या जितने जिले अस्पताल हैं सब में खोल देंगे करके, लेकिन अभी फ़िलहाल 9 जिले अस्पतालों में हमर लैब जो है उसका फंक्शनिंग चल रहा है, क्रियान्वित है या कार्यान्वित है कह लूँ। कहाँ कहाँ पर है तो Durg है, बालोद है, बलौदा बाजार है, कांकेर है, कोंडागांव है, बस्तर है, सुकमा है, बीजापुर है और क्या है, बलरामपुर। ठीक है, अब अकबका गए होगे तो इधर देखो आराम से समझ जाओगे एक बार में। ये पूरा बस्तर संभाग है, हाँ कि ना? तो बस्तर संभाग में एक ये कांकेर, ठीक, दूसरा क्या है दिख रहा है ना, कोंडागांव, तीसरा क्या है बस्तर, चौथा क्या है बीजापुर, पांचवा क्या है सुकमा। तो पूरे बस्तर संभाग में क्या करना, नारायणपुर छोड़ देना, दंतेवाड़ा छोड़ देना, तो पांच ठो ये हो गया, हो जाएगा याद। उसके बाद दो ठो ऊपर नीचे है, छठवां नंबर Durg, सातवां नंबर बालोद, Durg संभाग में। Raipur संभाग में देखोगे तो एक ठो है आठवां नंबर बलौदा बाजार, और ऊपर सरगुजा संभाग में देखोगे तो नौवां नंबर क्या है, बलरामपुर। क्लियर है ये? तो मेरे हिसाब से आसानी से अब ये सारे नौ कौन कौन से नौ ऐसे जिला अस्पताल हैं जहां पर हमर लैब खुला है, ये आपको पता चल जाएगा। ठीक है, उसके अलावा तीन सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र कौन कौन से, मानपुर, पाटन और पलारी, यहाँ पर भी हमर लैब जो है उसकी स्थापना की जा चुकी है, स्टैब्लिश्ड है। तो मानपुर, पाटन और पलारी, इसको भी आपको मैं मैप पर दिखा देता हूँ। तो मानपुर सबको पता होगा मानपुर कहाँ पर है, तो ये है राजनांदगांव में मानपुर। दूसरा पाटन कहाँ पर है, तो पाटन तो पता अच्छा यार Durg में। और तीसरा कहाँ है, पलारी। पलारी कहाँ है भैया, बलौदा बाजार। क्लियर है? तो मानपुर राजनांदगांव, दूसरा पाटन और तीसरा पलारी। तो इन जगहों पर क्या है, हमर लैब जो है वो स्थापित है। तो 9 जिला अस्पताल और 3 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र। तो जो जिला अस्पताल है ना, इसमें लगभग 120 प्रकार के टेस्ट जो है वो किए जा सकते हैं और सामुदायिक जो स्वास्थ्य केंद्र है यहाँ पर लगभग 50 प्रकार के टेस्ट या जांच जो है इसकी सुविधा है। ठीक है, तो वहाँ पर स्थानीय रूप से जितने भी संसाधन उपलब्ध हैं, रिसोर्सेज जो अवेलेबल हैं, उसी से इन लैबों का संचालन किया जाता है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये। ठीक, हमर लैब जो है इसको स्वास्थ्य से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है तो उसमें लिख सकते हो, या सीधा पेपर नंबर 5 में जो अर्थव्यवस्था वाला सेक्शन है ना, उसमें हमर लैब के ऊपर आपको 30 या 60 वर्ड्स में सीधा बोल देगा कि हमर लैब जो है इसको समझाइए क्या है करके। तो बताइएगा कि जिला अस्पताल सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्र में सस्ते दरों में विभिन्न तरह की जांच को इसके माध्यम से किया जाता है। कौन चला रहा है? तो छत्तीसगढ़ सरकार और राष्ट्रीय स्वास्थ्य मिशन के द्वारा चलाया जाता है। 9 जिला अस्पतालों में और 3 सामुदायिक स्वास्थ्य केंद्रों में अभी तक स्थापित है। पायलट के रूप में शुरुआत कब से हुई थी? तो फरवरी 2020 Raipur से हुई थी करके। क्लियर है ये बात? तो ध्यान में रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से ये। आगे बढ़ जाते हैं, झुमका आइलैंड। तो मुख्यमंत्री ने एक टापू है, क्या नाम है? झुमका टापू, झुमका आइलैंड, ठीक है, इसका लोकार्पण किया है। एक्चुअली टापू पहले से था, लेकिन इसको टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से क्या किया गया है, डेवलप किया गया है। समझ में आया कौन से जिले में है? कोरिया। तो थोड़ा सा आपको बता देता हूं मैं कि ये जो सरगुजा संभाग है ना, इस सरगुजा संभाग में एक जिला है जिसका नाम है क्या? कोरिया। और इसी में क्या है तो है झुमका जलाशय। और ये जो झुमका जलाशय है, इंग्लिश में क्या बोलेंगे? झुमका रिजर्वायर। इसी जलाशय में है क्या? झुमका आइलैंड। तो इसी का डेवलपमेंट जो है टूरिज्म पॉइंट ऑफ व्यू से किया जा रहा है, इसी के लोकार्पण किए हैं। पहले एकदम उजाड़ हालत में था, लगभग 1.5 महीना मेहनत करके इसको आकर्षक रूप दिया गया है। ठीक, तो इसी का लोकार्पण किए हैं। प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, कहाँ पूछेगा है तो बता दीजिएगा, कोरिया जिले में। चलो चलिए नेक्स्ट है, स्टार्टअप इकोसिस्टम के विकास के लिए छत्तीसगढ़ को राष्ट्रीय स्तर पर सम्मानित किया गया है। देखिए एक मिनिस्ट्री है, ठीक है, जिसको क्या बोलते हैं, तो बोलते हैं वाणिज्य एवं उद्योग मंत्रालय, commerce and industries, ministry of commerce and industries. आपको पता होना चाहिए इसके मंत्री कौन हैं, केंद्रीय मंत्री हैं पीयूष गोयल जी। ठीक है, इसके अंतर्गत एक विभाग आता है जिसका नाम है क्या, promotion of industries and internal trade, उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार, ये विभाग है। क्लियर है? तो ये मंत्रालय है, इसके अंतर्गत ये विभाग है। इस विभाग के द्वारा क्या किया गया था, तो एक स्टेट्स स्टार्ट स्टार्ट लिख दिया हूं, अप रैंकिंग जो है इसको जारी किया गया। समझ में आया? और ये जो रैंकिंग है ना, इसमें छत्तीसगढ़ को एस्पायरिंग लीडर के रूप में क्या मिला है, सम्मान मिला है, सम्मानित किया गया है। तो बेसिकली हमारा जो राज्य है छत्तीसगढ़, इसमें क्या हुआ है, तो जो नया औद्योगिक नीति आया है 2019 से लेके 24 वाला, इसमें स्टार्टअप इकाइयों के लिए विशेष पैकेज जो है उसको लागू किया गया है। और हमारे राज्य में लगभग अभी साढ़े सात सौ मोटा मोटा मान लो तो सेवन फोर्टी एट, सात सौ अड़तालीस स्टार्टअप्स जो हैं वो पंजीकृत हो चुके हैं। अच्छा, तो ये तो न्यूज़ से संबंधित था, ठीक है, कि हमारा जो नया औद्योगिक नीति है उसमें स्टार्टअप इकाइयों के लिए विशेष पैकेज है, इसलिए हमारे यहाँ पर स्टार्टअप्स बहुत डेवलप हो रहे हैं, सेवन फोर्टी एट तक रजिस्टर्ड हैं, छत्तीसगढ़ को एस्पायरिंग लीडर का पुरस्कार मिला है या सम्मानित किया गया है। ठीक है, किसने किया है, तो promotion of industries and internal trade जो डिपार्टमेंट है, उद्योग संवर्धन एवं आंतरिक व्यापार विभाग, उसके द्वारा जो स्टेट स्टार्टअप रैंकिंग जारी की गई थी उसमें किया गया है सम्मानित। एक चीज़ मैं आपको बताता हूँ, ये जो हमारा नया औद्योगिक नीति है ना, अभी तक क्या था, हमारी जो पुरानी औद्योगिक नीति थी उसमें औद्योगिक पुरस्कार योजना, इंडस्ट्रियल प्राइस सब्सिडी या स्कीम दोनों आता है लिखा हुआ इंग्लिश में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। इसे कितने क्षेत्रों में दिया जाता था, चार क्षेत्रों में दिया जाता था, फोर एरियाज में दिया जाता था। जो नया हमारा 2019 से 24 वाला जो नीति आया है ना, उसमें अब इसे पांच क्षेत्रों में, पांच एरियाज में दिया जा रहा है। नया क्या ऐड हुआ है, तो स्टार्टअप यूनिट्स, इस वर्ग को क्या किया गया है, शामिल किया गया। स्टार्टअप यूनिट्स वर्ग में भी अब हमारे यहाँ औद्योगिक पुरस्कार योजना लागू है, इंडस्ट्रियल प्राइस सब्सिडी जो है वो लागू है नवीन औद्योगिक नीति के अनुसार। ये वेरी इंपॉर्टेंट है प्री पॉइंट ऑफ व्यू से, समझ में आया? तो बार बार प्री में पूछ देता है कि औद्योगिक पुरस्कार योजना जो है वो कितने क्षेत्रों में दी जाती है। हम लोग चार समझते हैं, चार लगा के आ जाते हैं, पाँच हो चुका है। नया जो इंडस्ट्रियल पॉलिसी है, औद्योगिक नीति है, उसके अनुसार स्टार्टअप यूनिट में भी क्या है देने जा, अब दिया जा रहा है। स्टार्ट का स्पेलिंग गलत लिख दिया हूँ, एस टी ए आर टी होता है, S T R A T लिख दिया हूँ मैं। क्लियर है? तो ये न्यूज़ था। ठीक, बात करें अगर क्वेश्चंस की तो सबसे पहले प्री पॉइंट ऑफ व्यू से कहोगे तो किसने दिया, एक क्वेश्चन। कौन सा पुरस्कार मिला एस्पायरिंग लीडर का, दूसरा। किसको मिला तो छत्तीसगढ़ को। ये तीन क्वेश्चन यहीं से बन जाते हैं। ठीक है, चौथा इससे जो अप्लाइड क्वेश्चन बनता है वो क्या है, औद्योगिक पुरस्कार योजना, इंडस्ट्रियल प्राइस सब्सिडी जो है कितने क्षेत्रों में, तो अब ध्यान रखना पांच क्षेत्रों में। मेंस की बात करूं तो मेंस में औद्योगिकरण, इंडस्ट्रियलाइजेशन से संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए तो आप इस फैक्ट को यूज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए टूरिस्ट मैप, तो गौरेला पेंड्रा मरवाही जिला में भेंट मुलाकात कार्यक्रम हो रहा था, तो भूपेश बघेल जी ने क्या किया है, तो गौरेला पेंड्रा मरवाही डिस्ट्रिक्ट का टूरिस्ट मैप जो है, टूरिस्ट सर्किट मैप, उसका विमोचन किया। समझ में आया, मतलब उसको लोगों के लिए दिखाया, ओपन किया, इनॉग्रेट कर दिया कह दो। ठीक, इससे फ़ायदा क्या होगा, तो जो बाहर से टूरिस्ट आएंगे वो इस मैप के माध्यम से ये जो हमारा डिस्ट्रिक्ट है गौरेला पेंड्रा मरवाही, इसको प्रॉपरली क्या कर सकेंगे, एक्सप्लोर कर सकेंगे, जिससे कि क्या होगा, पर्यटन बढ़ेगा। पर्यटन बढ़ेगा तो लोगों को क्या होगी, नए नए एम्प्लॉयमेंट जनरेट होगा। भाई पर्यटन बढ़ेगा तो जैसे मैं गया घूमने के लिए तो मोल समोसा खाना है तो समोसा वाला दुकान खुली नहीं खुली, तो ऐठा समोसा दुकान रही तो समोसा में का करी आदमी रखी दुकान में, तो दुकान में एक जन आदमी बर घलो जगह चाहिए, तहान समोसा काम बनाही, तेल में बनाही तो तेल खरीदी तो किराना दुकान चलही। तो बेसिकली होगा क्या, न सिर्फ इससे पर्यटन बढ़ेगा बल्कि स्थानीय स्तर पर, लोकल लेवल पर एम्प्लॉयमेंट जनरेशन होगा, जो रोजगार है उसके नए आयाम आएंगे। तो ना सिर्फ जिले के फ़ायदेमंद है बल्कि राज्य के लिए भी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये importance pre point of view से है किस ज़िले का टूरिस्ट मैप। ठीक, चलिए उसके बाद दो प्रोग्राम है, एक है मोर आखर और दूसरा क्या है स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट। इन दोनों कार्यक्रम या प्रोग्राम्स का स्टार्ट जो है वो भी कहाँ से हुआ है, गौरेला पेंड्रा मरवाही जिले से। किसने किया है, तो चीफ मिनिस्टर श्री भूपेश बघेल जी ने। स्टार्ट करते हैं, सबसे पहले देखते हैं पहला जो कार्यक्रम है वो क्या है, मोर आखर कार्यक्रम। अब इसमें क्या हो रहा है, तो गौरेला पेंड्रा दो विकासखंड गौरेला और पेंड्रा, इसके दो सौ निन्यानवे, टू नाइन्टी नाइन प्राथमिक शाला प्राइमरी स्कूल्स में इसको क्रियान्वित किया जाएगा। होगा क्या, तो जो बच्चे हैं उनको प्रारंभिक भाषा शिक्षा में सुधार लाने और बच्चे की, बच्चों की लिखने पढ़ने की क्षमता को अधिक प्रभावी बनाने की ये पहल है। तो बेसिकली ये जो योजना है, ये जो कार्यक्रम है, कहूँ प्रोग्राम है, जिसका नाम क्या है, मोर आखर प्रोग्राम। तो गौरेला और पेंड्रा विकासखंड के 299 प्राइमरी स्कूल्स में इसको क्रियान्वित किया जाएगा। और जो प्राइमरी स्कूल्स के बच्चे हैं उनकी प्रारंभिक बच्चों की, हाँ, बच्चों की प्रारंभिक भाषा शिक्षा, मतलब जो प्राइमरी लेवल पर लैंग्वेज का एडुकेशन है उसमें क्या किया जाएगा, सुधार लाया जाएगा। ऐसा करने की क्यों ज़रूरत है, ताकि उनके पढ़ने लिखने की क्षमता जो है उसका क्या किया जा सके, विकास किया जा सके, इसको और प्रभावी बनाया जा सके। क्यों, शुरू में लैंग्वेज समझेंगे तभी पढ़ लिख पाएंगे, लैंग्वेज एक नहीं समझेंगे क्या लैंग्वेज है तो कैसे पढ़ेंगे लिखेंगे करके। अब दूसरा कार्यक्रम क्या है, स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट। इसके माध्यम से क्या किया जाएगा, खेल खेल में बच्चों को सिखाया जाएगा। ठीक है, तो ज़िले के पाँच सौ तिरालीस, फाइव फोर्टी थ्री जो प्राथमिक स्कूल्स हैं उनके बच्चों को क्या किया जाएगा, तो प्रैक्टिकल तरीके से, व्यवहारिक तरीके से शिक्षा दी जाएगी, जिसमें खेल खेल में बच्चों को सिखाया जाएगा, ताकि क्या हो सके, उनमें तेज़ी से सीखने का जो कौशल है उसके साथ साथ उनके हेल्थ का भी, खेल खेल में सिखाओगे तो हेल्थ भी अच्छा होगा ना। ठीक है, उसके अलावा अब हेल्थ कैसा, तो एक तो शारीरिक मतलब फिजिकल हेल्थ और दूसरा मानसिक मेंटल हेल्थ, इसका भी क्या हो, विकास हो और जीवन शैली में क्या आए, सुधार आ सके। तो दो ठो है मोर आखर कार्यक्रम। इनिशियल लेवल पर लैंग्वेज शिक्षा या भाषा शिक्षा से संबंधित है, गौरेला पेंड्रा विकासखंड 299 प्राथमिक शाला या प्राइमरी स्कूल्स, और स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट तो 543 प्राथमिक शाला प्राइमरी स्कूल्स, वो भी कहाँ के, पूरे ज़िले के, और वहाँ पर खेल खेल में बच्चों को प्रायोगिक और व्यवहारिक तरीके से, प्रैक्टिकल तरीके से सिखाया जाएगा, ताकि क्या हो, पढ़ाई के साथ साथ, सीखने के साथ साथ उनका स्वास्थ्य, कैसा स्वास्थ्य, फिजिकल शारीरिक और मेंटल मानसिक, ये भी क्या रहे, बढ़िया रहे। ठीक है, तो दुनिया में ना 50 से ज़्यादा ऐसे देश हैं जहाँ पर ये सिस्टम जो है उसको लोग प्रयोग के तौर पर चालू कर चुके हैं और सफलतापूर्वक उनको चला भी रहे हैं। और ये जो दोनों कार्यक्रम है वो किसके सहयोग से चलेगा, यूनिसेफ के सहयोग से चलने वाला है। तो आप लोग मेरे को बताना यूनिसेफ जो है ना उसका फुल फॉर्म क्या है और उसका हेडक्वार्टर्स क्या है। चलो ठीक, मोला बताहू तुमन लेका हो। अगला क्या है, बैगलेस डे। तो अब राज्य में क्या होगा, शनिवार को प्राइमरी और मिडिल स्कूल के जो बच्चे हैं उनको बैग नहीं ले जाना होगा। तो उस दिन क्या होगा, योग, व्यायाम, खेल कूद, उसके अलावा अन्य सांस्कृतिक कार्यक्रम, कल्चरल एक्टिविटीज़ देखे हो ना, पेंटिंग बनाना, ये वो, रंगोली मेकिंग, बहुत सारा ऐसा सांस्कृतिक गतिविधि हमारे स्कूल में चलता था। तो वो सब कल्चरल प्रोग्राम्स शनिवार को आयोजित होंगे। ठीक है, तो बेसिकली क्या होगा, पाँच दिन पढ़ने के बाद एक दिन बच्चे लोग इसको भी प्रैक्टिस करेंगे तो फिजिकल हेल्थ भी अच्छा रहेगा। इसके अलावा सांस्कृतिक गतिविधियों में भाग लेंगे तो उनमें जो दूसरे टैलेंट्स हैं वो भी क्या होंगे, डेवलप होंगे। तो इससे बच्चों का क्या होगा ना, ऑल राउंड डेवलपमेंट होगा। तो पढ़ाई तो पढ़ाई हुआ, शारीरिक रूप से भी अच्छे हो जाएंगे, व्यायाम भी हो रहा है, योग भी हो रहा है तो शारीरिक रूप से भी अच्छे हो जाएंगे, योग हो रहा है तो मानसिक रूप से भी बढ़िया हो जाएंगे। ठीक है, और सांस्कृतिक कार्यक्रम होंगे, कल्चरल एक्टिविटीज़ होंगी तो उनमें जो बहुत सारे टैलेंट है वो टैलेंट भी क्या होंगे, धीरे धीरे डेवलप होंगे। तो ध्यान रखना है कौन सा दिन होता है, शनिवार, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है और प्राइमरी और मिडिल स्कूल के बच्चों को किया जाएगा। अच्छा, पिछले इसमें मैं भूल गया था क्वेश्चन डिस्कस करना। एक तो क्वेश्चन रहेगा प्री से संबंधित कि कहाँ कहाँ पर लागू है, एक क्वेश्चन रहेगा मेंस थर्टी वर्ड्स में इस कार्यक्रम, ये कार्यक्रम का क्या उद्देश्य है, और थर्टी वर्ड्स में ये जो कार्यक्रम है इसका उद्देश्य। पेपर नंबर पाँच में जो पार्ट वन है छत्तीसगढ़ की इकोनॉमी, उसमें आ जाएगा ये। ठीक, चलिए अगला आ जाते हैं, मोर महापौर मोर द्वार कार्यक्रम कहाँ चल रहा है, तो Raipur में चल रहा है, Raipur नगर निगम में। सत्ताईस जून से चालू हुआ है, पाँच अगस्त तक इसको संचालित किया जाएगा। ठीक है, कौन चला रहा है तो मैं बताया हूँ, Raipur नगर निगम। और यहाँ पर अभी महापौर कौन है तो आपको पता है, एजाज ढेबर जी हैं। ठीक, तो बेसिकली ये योजना आरएमसी Raipur म्युनिसिपल कॉरपोरेशन के सभी सत्तर वार्डों में चलाई जा रही है। इसमें होता क्या है कि महापौर एजाज ढेबर जी दूरभाष पर, मतलब फ़ोन पर, नागरिकों से चर्चा करते हैं और उनकी शिकायतों को सुनते हैं, जो भी उनकी समस्या है। और उसी दिन एक बस में सवार होके जितने भी शहरी सरकार के लोग हैं, मतलब स्थानीय स्वशासन से संबंधित अधिकारी, मतलब Raipur नगर निगम के, वो लोग उस वार्ड में जाते हैं और कोशिश करते हैं कि जो समस्या है उसका त्वरित निदान जो है वो वहीं को वहीं तुरंत हो जाए करके। क्लियर है ये? तो देखो, गुड गवर्नेंस से संबंधित अगर कोई ऐसे आ जाए, क्वेश्चन आ जाए तो यूज़ कर सकते हो इस कंटेंट को। ठीक है, इसके अलावा अगर प्री की बात करो तो पूछ सकता है कब, कहाँ और कौन, ये तीन बन जाएगा। तो कब में पता है सत्ताईस जून से पाँच अगस्त। ठीक है, कहाँ तो Raipur नगर निगम, और Raipur नगर निगम के महापौर कौन है तो श्री एजाज ढेबर। तो इतने क्वेश्चन बन सकते हैं। आगे नगर वन योजना। अब देखिए ये जो नगर वन योजना है ना, अगर बात करूं मैं इस नगर वन योजना के शुरुआत की, तो इसका शुरुआत जो है वो जून दो हज़ार बीस में। अब बहुत जगह अलग अलग डेट मिलेगा आपको। प्रैक्टिकली जून दो हज़ार बीस में हुआ क्या था, तो जून दो हज़ार बीस में इसका डिटेल्ड फ्रेमवर्क आया था, तो इसलिए मान लेते हैं जो जून दो हज़ार बीस में है इसका क्या हुआ था, स्टार्ट हुआ था। अब इस योजना के अंतर्गत क्या करना है, तो शहरी जो क्षेत्र हैं उससे लगे हुए भाग में वनों को डेवलप करना है। समझ में आया?
वनों को डेवलप करने से क्या होगा, तो आप सभी को पता है जब शहर बनते हैं तो विकास के कारण कई बार पेड़ों को काटना पड़ता है, जिससे हमारा जो एनवायरनमेंट है वो भी ख़राब हो जाता है। शहर के एयर का क्वालिटी, हवा का जो क्वालिटी होता है वो भी बहुत ख़राब रहता है। तो जब वनों का रोपण वहाँ पर करेंगे तो वहाँ पर एनवायरनमेंट जो है एनहांस होगा, सही हो जाएगा, अच्छा हो जाएगा। और इसी दृष्टिकोण से इस समय प्लान किया गया था कि भारत में अगले पाँच वर्ष में लगभग दो सौ नगर वन जो है वो बनाने हैं, चालू करने हैं करके। ठीक, अब ये जो हमारा वर्ष है इसमें हम क्या कर रहे हैं, तो आज़ादी की पचहत्तरवीं वर्षगांठ को मना रहे हैं और इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, तो आज़ादी का अमृत महोत्सव। इसके तहत डिसाइड किया गया था पूरे देश में पचहत्तर नगर वन जो है उसको क्या करना है, स्थापित करना है। और देश, देश के बाद अगर हमारे राज्य की बात करो तो एक क्या है, दक्षिण कोंडागांव वन मंडल नगर पालिका क्षेत्र कोंडागांव को शामिल किया गया। इसके अलावा Raipur, Durg, सरगुजा, बिलासपुर और रायगढ़ को भी किया गया। तो एक है दक्षिण कोंडागांव, इसके अलावा क्या है, तो आर से क्या है, Raipur और रायगढ़। अब देखो रायगढ़ के नज़दीक क्या है, तो है बिलासपुर, और Raipur से लगा हुआ क्या है, Durg. एक आपको सेपरेटली याद रखना है क्या, सरगुजा। तो एक एकदम ऊपर से सरगुजा, एक नीचे से कोंडागांव, उसके बाद Raipur से लगा Durg और रायगढ़ से लगा बिलासपुर। क्लियर है? तो इन्हें भी शामिल किया गया है इस पचहत्तर में से। और हुआ क्या है, बेसिकली इन जगहों पर ये जो नगर वन योजना है इसका शुभारंभ किया गया। क्लियर? अब शुभारंभ किया कौन है, तो भूपेंद्र यादव जी। तो एक मंत्रालय है, नाम है पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय, environment forest and climate control की जो मिनिस्ट्री है उसके केंद्रीय मंत्री हैं, नाम है क्या, भूपेंद्र यादव जी। तो उन्होंने इन जगहों पर क्या किया है, तो वर्चुअल शुभारंभ किया है इस योजना का। डीपीआर को मैंने देखा तो परियोजना या प्रोजेक्ट लिखा है, ठीक है, तो टेंशन नहीं लेना, परियोजना लिख दोगे तो भी चल जाएगा। क्लियर है? और जो शुरुआत की है तो उसे किस रूप में मनाया जा रहा है, तो हरियाली महोत्सव के रूप में मनाया गया कि हरियाली महोत्सव में शुरुआत की है। ठीक है, किसका, तो पचहत्तर नगर वन जो बनाने की बात हो रही थी उनमें से कौन-कौन शामिल है, तो एक कोंडागांव है, उसके अलावा Raipur, Durg, सरगुजा, बिलासपुर और रायगढ़। ठीक है, तो सबसे पहले नगर वन योजना जो है इसे प्री पॉइंट ऑफ व्यू में हमारे यहाँ से किसे किसे शामिल किया गया था, ठीक है, तो ये हो जाएगा। इसके अलावा नगर वन योजना थर्टी वर्ड्स में इंपॉर्टेंट है, इसके ऊपर आप क्वेश्चन रेडी कर सकते हैं मेंस के लिए। इवन ये जो सेक्शन है ये ऐसे में भी पर्यावरण से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है तो भी ये इम्पोर्टेंट हो जाता है, इसको आप लोग देख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अब आगे देखते हैं क्या चेस ओलंपियाड टॉर्च। तो बेसिकली हमारे देश भारत में चेस ओलंपियाड फोर्टी फोर्थ नंबर का 19 जून से 28 जुलाई 2022 तक इसका आयोजन कहाँ हो रहा है, तो मद्रास लिख रहा हूँ मैं अभी, देखो चेन्नई में। समझ में आया, क्लियर है। अब इसके लिए क्या है, एक टॉर्च रिले का आयोजन किया गया है। ये टॉर्च रिले कहाँ से निकला है, तो नई दिल्ली से, और देश के 75 प्रमुख जो शहर हैं उससे गुजरते हुए फाइनली महाबलीपुरम ये पहुंचेगा। क्लियर है ये, ठीक। और उसके बाद 28 तारीख को पहुंचेगा और उसके बाद ये चेन्नई में 19 जून से 28 जुलाई तक ये जो चेस का ओलंपियाड है ये क्या हो जाएगा, स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। अब 75 शहर से गुजरने वाला है, उसमें इकसठवें क्रम पर सिक्सटी फर्स्ट नंबर पर ये क्या करेगा, 16 जुलाई पहुंचेगा Raipur, ठीक है। तो शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं प्रवीण थिप्से जी, ये राजधानी Raipur में ओलंपियाड का टॉर्च लेकर आएंगे। और एक ठो ऑडिटोरियम है, डीडीयू पता ही होगा, पंडित दीनदयाल उपाध्याय ऑडिटोरियम। इसमें क्या करेंगे, एक समारोह में मुख्यमंत्री श्री भूपेश बघेल जो है उनको ओलंपियाड का जो टॉर्च है उसको सौंपेंगे, ठीक है। अब ऐसा ओलंपियाड हमारे देश में पहली बार हो रहा है, ठीक है ना। अब जब ये रिले हमारे राज्य में आएगी तो इसकी अगुवाई कौन-कौन करने वाला है, तो हमारे यहाँ पर खेल एवं युवा कल्याण विभाग जो है वो करेगा, छत्तीसगढ़ ओलंपिक एसोसिएशन और छत्तीसगढ़ प्रदेश शतरंज संघ या छत्तीसगढ़ का जो स्टेट का चेस का जो संघ है, ठीक है, वो करने वाला है। अब एक पॉइंट आपको इसमें से ध्यान रखना है कि हमारे यहाँ जो ओलंपिक एसोसिएशन के महासचिव जनरल सेक्रेटरी कौन है, तो श्री गुरुचरण सिंह होरा, ठीक है। मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ सकते हैं कि इसका आयोजन कहाँ हुआ, कब से कब तक हुआ, कौन से नंबर का था, क्लियर है। छत्तीसगढ़ कौन लेकर आया था, किस तारीख को, कौन सा शहर शामिल था, ठीक। फाइनली इससे रिलेट करके पूछ सकता है कि ओलंपिक एसोसि-, जो ओलंपिक एसोसिएशन है हमारा, उसके महासचिव कौन है, तो श्री गुरुचरण सिंह होरा करके ये पूछ सकता है। डन। चलिए तो ये हो गया। अब नेक्स्ट बढ़ जाते हैं, पालक जागरूकता अभियान। बेसिकली क्या है, तो जो बच्चे हैं और जो पालक, मतलब ये चिल्ड्रन और ये उनके पेरेंट्स, ठीक है। इनको स्कूल से जोड़ने के लिए, ताकि पढ़ने और पढ़ाने का बेहतर माहौल बच्चों के लिए क्या हो सके, स्कूल में तैयार हो सके, इसलिए इस जागरूकता अभियान को क्या किया गया है, स्टार्ट किया गया है। अब इसका उद्देश्य क्या है, ऑब्जेक्टिव। तो ऑब्जेक्टिव है कि जो पालक है, पेरेंट्स हैं, उनका सक्रिय भागीदारी हो किसमें, तो पढ़ने पढ़ाने दोनों में, जिससे बच्चे की पढ़ाई अच्छी हो सके। वैसे तो लगभग जितने प्राइवेट स्कूल्स हैं उसमें ऑलरेडी पेरेंट्स का पार्टिसिपेशन बहुत ज़्यादा रहता है एजुकेशन में, लेकिन अब इसे गवर्नमेंट स्कूल्स में भी लागू किया जाएगा। अब जब पेरेंट्स बहुत ज़्यादा इन्वॉल्व रहेंगे बच्चों की शिक्षा में, तो बट ऑब्वियस सी बात है कि इनकी शिक्षा में क्या होगा, सुधार होगा, डेवलपमेंट होगा। अब इसको लागू कैसे करेंगे, तो क्या होगा, एक तो कोर ग्रुप जो है ना उसका गठन किया जाएगा। अब इस कोर ग्रुप में हर जिले और विकासखंड से कितने रहेंगे, तो पाँच-पाँच विभागीय अधिकारी, स्कूली शिक्षा विभाग के पाँच-पाँच अधिकारी रहेंगे, उससे लोग कोर ग्रुप बनाएंगे, ठीक है। ये जो कोर ग्रुप है देखेगा कि ये जो पालक जागरूकता अभियान है इसका प्रॉपर इम्प्लीमेंटेशन हो रहा है कि नहीं हो रहा है, और इम्प्लीमेंटेशन होने का प्लान क्या है, कैसे किया जाएगा। अब इस आयोजन के तहत क्या किया जाएगा, तो जो पेरेंट्स है, पालक, और जो स्कूल का एडमिनिस्ट्रेशन है, उनकी मीटिंग्स भी होगी, जिससे कि ये लोग आपस में इंटरैक्ट कर सकेंगे, ठीक है। तो पालकों को भी पता चलेगा कि बच्चे में कहाँ पर कमज़ोरी हो रही है, किधर वर्क करना है। तो पालक लोग घर में रहकर एक ऐसा एनवायरनमेंट, एक ऐसा माहौल क्रिएट कर पाएंगे जिससे कि बच्चों की जो शिक्षा है वो और क्या हो पाएगी, बेहतर हो पाएगी। इसी अभियान के अंतर्गत जो चाइल्ड विथ स्पेशल नीड्स हैं, ठीक है, और ऐसे बच्चे जो कि शाला के बाहर हैं, उन सभी को भी शाला में, स्कूल में दाखिला और उनके लिए आवश्यक सुविधाएं जो एकदम नेसेसरी फैसिलिटीज़ हैं उसको क्या किया जाएगा, अवेलेबल कराया जाएगा, ठीक है। Topic mains point of view से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। पेपर नंबर पाँच भाग एक थर्टी वर्ड्स में पूछ लेगा पालक जागरूकता अभियान क्या है। इसके अलावा ऐसे जो है उसमें आप इसको रेडी कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे में भी अगर एजुकेशन, शिक्षा से संबंधित कोई ऐसे आता है तो ये आपका यूज़ में आ जाएगा। चलिए आगे क्या है, नवीन मछली पालन नीति। तो हमारे राज्य में एक नवीन मछली पालन नीति आई है, ठीक। उद्देश्य क्या है, तो उद्देश्य है हमारा जो राज्य है उसमें संपूर्ण जल क्षेत्र को मछली पालन के अंतर्गत लाते हुए उत्पादकता जो है मछली पालन की, उसमें वृद्धि करना। क्लियर है? तो एक चीज़ मैं यहाँ पर ऐड करना चाहूँगा कि हमारे यहाँ लगभग 94.38% का जो जल क्षेत्र है उसे है मछली पालन के लिए डेवलप किया जा सक किया जा चुका है। ठीक है, इस बार का जो इकोनॉमिक सर्वे है उसके आधार पर ये डेटा आपको बता रहा हूँ। तो 94.38% का जो जल क्षेत्र है मछली पालन के लिए डेवलप्ड है। इस योजना से हम लोग यह कोशिश कर रहे हैं कि पूरा जो जल क्षेत्र है, मतलब 100% को मछली पालन के लिए क्या किया जाए, डेवलप कर सके, और डेवलप हो जाए तो उसमें उत्पादकता भी बढ़े, प्रोडक्टिविटी बढ़े। ठीक है, और उसके साथ ही गुणवत्तायुक्त मत्स्य बीज का उत्पादन हो सके और मत्स्य पालन को बढ़ावा देकर लोगों को स्वरोजगार प्रदान किया जा सके। तो पहले तो सभी क्षेत्र को मछली पालन के लिए क्या करो, डेवलप करो जितना जल क्षेत्र है, अच्छे क्वालिटी के मछली के बीज का उत्पादन हो ताकि उस बीज से जब मछली बने, ठीक है, वही बीज मतलब छोटा मछली और क्या लइका मछली, तो जब बड़े बाढ़ी तो अच्छा क्वालिटी खोई तो महंगा बिकी ना, नहीं कौन ले लाई और लेवाल नहीं मिली। और दूसरा क्या है, मत्स्य पालन जो है इसको प्रमोट किया जाए, तो लोग मत्स्य पालन करेंगे तो स्वरोजगार जो है उसका निर्माण होगा। ठीक है, इसके अलावा मछुआरों को क्या दिया जाएगा, उत्पादकता बोनस। अब बेसिकली क्या है, देखो होगा क्या, जो मत्स्य महासंघ है, ठीक, ये क्या करेगा, खुली निविदा करेगा। खुली निविदा इसका मतलब क्या है, नीलामी करेगा। जितने भी जलाशय हैं, बैराज हैं, ठीक है, उससे जितना मिलेगा उसका 50% रॉयल्टी के रूप में किसको जाएगा, राज्य शासन, और बचा हुआ जो 25% है, मतलब कुल 100% आया, उसमें से 50 राज्य सरकार को दे दिया और उसमें से 25 बचा हुआ नहीं, उसमें से 25 जो है उसको क्या किया जाएगा, तो मछुआरे जो लोग हैं उनको उत्पादकता बोनस के रूप में बांट दिया जाएगा। समझ में आया? तो खुली निविदा से जितना मिला उसका आधा सरकार को गया, 25% जो हिस्सा है वो मछुआरों को बोनस के तौर पर दे दिया जाएगा। ठीक, अच्छा, इस योजना के अंतर्गत और क्या किया जाएगा, तो आदिवासी मछुआ सहकारी समिति में जो गैर आदिवासी सदस्य पहले कितने परसेंट हुआ करते थे, 33, अब उसको कर दिया है 30। मतलब पहले 300 में कितने होते थे, 100, अब 300 में 30/100 हो जाएंगे 90। तो पहले 33% होते थे, अब कितने घटाकर इसको कर दिया है 30%। ये एग्जाम्पल के लिए बताया हूँ ना, और कुछ नहीं। इसके अलावा ये जो आदिवासी मछुआ सहकारी समिति है, अगर यह अनुसूचित जाति अधिसूचित क्षेत्र शेड्यूल्ड एरिया में है, तो अध्यक्ष का पद अनुसूचित जनजाति के लिए क्या कर दिया गया है, आरक्षित कर दिया गया है। मतलब सहकारी समिति में गैर आदिवासी सदस्यों की संख्या, आदिवासी सहकारी समिति में गैर आदिवासी सदस्यों की संख्या 33% से 30% कर दिए घटा के, और साथ में ही क्या किए हैं तो साथ में अनुसूचित जाति अधिसूचित क्षेत्र शेड्यूल्ड एरियाज में जो मछुआ सहकारी समिति है उसके अध्यक्ष का पद जो है उसको अनुसूचित जनजाति के लिए आरक्षित कर दिए हैं। समझ में आ गया कि नहीं? हालांकि इसका जो उपाध्यक्ष का जो पद है ना, उसमें कोशिश की जाती है कि प्रेफरेंस किसको मिले, तो किसी मछुआ जाति के व्यक्ति को मिले। ठीक है। इसके अलावा राज्य में जो अनुपयोगी खदान है उसको विकसित कर क्या है, मछली पालन के लिए उपयोग में लाया जाएगा। ये सब इस नीति के अंतर्गत है। साथ ही 0 से 10 हेक्टेयर का जो जल क्षेत्र का अगर कोई भाग है, ठीक है, और वो ग्राम पंचायत क्षेत्र के अंतर्गत आता है, तो इसे ग्राम पंचायत के द्वारा क्या किया जा सकेगा, तो इसे आवंटित किया जा सकेगा। अगर 10 से 100 हेक्टेयर है तो जनपद पंचायत के द्वारा आवंटित किया जा सकेगा, 100 से 200 है तो जिला पंचायत के द्वारा, 200 से 1000 है तो मछली पालन विभाग के द्वारा किया जा सकेगा, और 1000 हेक्टेयर से अधिक है तो इसे छत्तीसगढ़ राज्य मत्स्य महासंघ के द्वारा खुली निविदा, इसका मतलब क्या है, ऑक्शन, ठीक है, के माध्यम से, नीलामी के माध्यम से 10 वर्ष के लिए पट्टे में क्या किया जाएगा, दिया जाएगा। ठीक है, तो ये सेक्शन उतना ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट हाँ ठीक है। अच्छा, अब मेंस का क्वेश्चन आ सकता है कि नवीन मछली पालन नीति है, इस पर क्या करें, टिप्पणी, तो टिप्पणी करिएगा, 30 वर्ड्स में आ सकता है, पेपर नंबर 5 में आएगा ये। इसका उद्देश्य डालिएगा, इसके अलावा उत्पादकता बोनस के बारे में बताइएगा आप लोग, ठीक है। एटलीस्ट ये दोनों पॉइंट आप बताना 30 वर्ड्स में आए तो, ठीक है। अगर ज़्यादा वर्ड्स में आ जाए तो आप इसको भी, इन दोनों पॉइंट्स को भी ऐड कर सकते हैं। अच्छा, ऑब्जेक्टिव में ये जो अनुपयोगी खदान वाला पॉइंट है इसको आप लोग क्या कर देना, ऐड कर देना। प्री के पॉइंट ऑफ व्यू से पूछ सकता है किस राज्य ने लागू की है करके, तो ध्यान रखना छत्तीसगढ़। उत्पादकता बोनस पूछ सकता है कितना परसेंट दिया जाएगा। सदस्यों की संख्या में जो कमी आई है 33 से 30, ये भी आपको प्री में पूछ सकता है। इसके अलावा कृषि या संबंधित क्षेत्र से अगर कोई ऐसे आ जाए तो भी आप क्या कर सकते हैं, इसको यूज कर सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं भाई। नेक्स्ट क्या है, डिस्ट्रिक्ट स्ट्राइक फोर्स। तो हमारे यहाँ पर जो सहायक आरक्षक असिस्टेंट कांस्टेबल का जो पद होता था 3096 ऐसे पद थे पूरे छत्तीसगढ़ में, इसको समाप्त कर दिया गया है। साथ ही क्या किया गया तो 37 याद रखना, 3736 नए पदों का सृजन किया गया है। कहाँ से, डिस्ट्रिक्ट स्ट्राइक फोर्स के नाम पर इसे सृजित किया गया, जिसमें से 3136 किसके रहेंगे, तो आरक्षक के रहेंगे। समझ में आया कि नहीं आया? और इन सबको एब्जॉर्ब किया जाएगा इन, इन पदों में। तो जो सहायक आरक्षक थे उनको डिस्ट्रिक्ट स्ट्राइक फोर्स में आरक्षक के पदों पर क्या किया जाएगा, एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। अब इससे क्या होगा, तो जो सहायक आरक्षक थे इन लोग को जो कम वेतन मिलता था आरक्षक से, वो वे वो जो विसंगति है वो क्या हो जाएगी, दूर। डिस्पैरिटी जो थी पेमेंट की वो ख़त्म हो जाएगी। तो अब इनका आरक्षकों के भांति पेमेंट मिलेगा। समझ में आया? तो मैं बताया ना, सहायक असहायक, सॉरी असहायक बोलता हूँ यार, सहायक आरक्षक और आरक्षक के बीच में जो वेतन विसंगति थी, मतलब जो पे स्केल में क्या था, कमी थी, मतलब डिस्पैरिटी थी, उस डिस्पैरिटी को दूर किया जा सकेगा। ठीक है, तो हमारे यहाँ विभिन्न जिलों में बताया छूँ ऑलरेडी 3096 सहायक आरक्षक जो हैं वो पदस्थ हैं, जो अनेक जिलों में हैं, कई ठो घोर नक्सली इलाकों में हैं, ठीक है, रहते हैं वो लोग और नक्सली उन्मूलन अभियान में सहयोग करते हैं। तो इससे इन लोग को क्या होगा, और ज़्यादा मोटिवेशन मिलेगा और अपने काम को बहुत अच्छे तरीके से कर सकेंगे। तो ये जो संवर्ग है या ये जो कैडर है डिस्ट्रिक्ट स्ट्राइक फोर्स, ये स्टार्ट होने वाला है। 3096 सहायक आरक्षक के पद हटेंगे, टोटल 3736 पद बनेंगे डिस्ट्रिक्ट स्ट्राइक फोर्स में, जिसमें से 3136 किसके रहेंगे, आरक्षक। इन सभी को इसी में एब्जॉर्ब कर लिया जाएगा। तो सहायक आरक्षक से आरक्षक बन गए, तो अब सब आरक्षक लोग को एक पैसा मिलेगा। तो इन लोग के जो वेतन में विसंगति थी, पेमेंट में जो डिस्पैरिटी थी, वो ख़त्म हो गई। ठीक, चलिए इम्पोर्टेंस कहोगे तो ये प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट हो सकता है, किस कैडर का गठन हो रहा है करके। और नक्सलिज्म से संबंधित, नक्सलवाद से संबंधित अगर कोई ऐसे आता है तो इसमें आप लोग इसे क्या कर सकते हो, तो यूज़ कर सकते हो कि इसका गठन किया गया है जिससे वेतन विसंगति दूर होगी, तो नक्सली उन्मूलन में क्या होगा, और ज़्यादा हेल्प मिलेगा। अगले हैं पुष्पांजलि शर्मा जी, तो छत्तीसगढ़ी की ये फिल्म अभिनेत्री थी श्रीमती पुष्पांजलि शर्मा, और इनका क्या हुआ है, तो सड़क दुर्घटना में मृत्यु हो गई है, डेथ हो गई है। ठीक है, प्री पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, शायद पूछ ले। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। पौधों का भी बनेगा क्या, सुपोषण कार्ड। तो छत्तीसगढ़ का कोरिया एक ऐसा जिला है, लगभग पूरे देश में कह लो, जहाँ पर क्या किया जा रहा है, तो बच्चों का जो कुपोषण है उसको दूर करने के लिए पौधों को भी एक टूल के रूप में इस्तेमाल किया जा रहा है। तो क्या होगा, जैसे बच्चे लोग जो कुपोषित हैं उनका सुपोषण कार्ड बनेगा, तो उसमें बच्चों के साथ पौधों का भी नाम रहेगा। कौन कौन सा पौधा ज़्यादा चलने वाला है पता है आप लोग को? तो एक ठो है मुनगा का और दूसरा क्या है, पपीता।
और पौधों का नामकरण भी है ना, जो घर के सदस्य हैं उन्हीं के नाम पर होगा। क्लियर है? तो जैसे बच्चों में सुपोषण जो है उसका क्या किया जाता है, मंथली उस पर जांच होती है पोषण स्तर पर, वैसे ही पौधों का भी त्रैमासिक स्तर पर, क्वार्टरली स्तर पर, हर तीन महीने के स्तर पर क्या किया जाएगा, जांच किया जाएगा। तो घर पे ही एक ठो सुपोषण बाड़ी तैयार होगी, वहाँ पर इन पौधों को लगाया जाएगा। तो बच्चों का तो पोषण बढ़ेगा क्योंकि हर महीने जांच करते रहेंगे, उसके हिसाब से सुझाव देंगे, तो बच्चों में क्या होगा, पोषण बढ़ेगा। और साथ में उसमें पौधों का भी डेटा रहेगा, तो पौधों को भी देखेंगे हर तीन तीन महीने में, तो क्या होगा, ये जो पौधे हैं ये भी डेवलप होंगे, विकसित होंगे। तो क्या हुआ, पौधों का भी कुपोषण दूर हो जाएगा, सुपोषित हो जाएंगे, बच्चे लोग का भी हो जाएगा। तो पौधों का भी क्या बन गया, सुपोषण कार्ड बन गया। तो ये बड़ा इनोवेटिव टाइप का प्रोग्राम है, काफ़ी अच्छा लगा था मुझे जब मैं पहली बार पढ़ा था इसको। आप इसको ऐसे में यूज़ कर सकते हैं, हेल्थ से संबंधित अगर कोई ऐसे आ गया तो ठीक है। और पौधा सुपोषण कार्ड जो है आपको पेपर नंबर पाँच का भाग एक जो है उसमें थर्टी वर्ड्स में भी पूछ सकता है। प्री में कहोगे तो पूछे कौन सा जिला, तो कोरिया लगा देना। चलिए अभी आज का लास्ट न्यूज़ है, दृष्टि बाधित छात्र रघुनाथ, इनको सबल अवार्ड में थर्ड प्राइज मिला है। तो बेसिकली हुआ क्या है, ये कहाँ के हैं, सुकमा जिले के सोन कुकानार के निवासी हैं ये। क्लियर है? तो झारखंड में एक शहर जिसका नाम क्या, जमशेदपुर, यहाँ पर टाटा स्टील फाउंडेशन द्वारा क्या किया गया है, तो जो दिव्यांग बच्चे हैं ना उनको अपनी कला का प्रदर्शन करने के प्रोत्साहन प्रोत्साहन के लिए या प्रोत्साहित करने के लिए राष्ट्रीय स्तर पर सबल अवार्ड्स का आयोजन किया गया था। समझ में आया? तो जो हैंडीकैप्ड बच्चे हैं वो अपना क्या कर सकें, टैलेंट दिखा सकें, इसके लिए सबल अवार्ड्स को ऑर्गेनाइज किया था जमशेदपुर में टाटा स्टील फाउंडेशन ने। ठीक, अब सत्रह राज्यों के प्रतिभागी इसमें आए और उनके बीच रघुनाथ ने क्या किया, बहुत शानदार प्रदर्शन किया। ये गाना गाते हैं और साथ में क्या करते हैं, हारमोनियम वादन, हारमोनियम बजाते हैं, और इसलिए क्या हुआ, इनको तीसरा पुरस्कार मिला। तो सत्रह राज्यों के प्रतिभागियों या कंटेस्टेंट्स के बीच इन्होंने क्या किया, बहुत शानदार प्रदर्शन किया और क्या किया, तो थर्ड पुरस्कार लाया। किससे संबंधित है, हारमोनियम वादन और गायन से संबंधित है। Importance pre point of view से है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट नाम है। क्लियर है, किसने जीता है। ठीक, अगला क्वेश्चन बन सकता है किसने कराया था, तीसरा कहाँ हुआ था, कौन सा पुरस्कार था और कौन सा पुरस्कार जीता है और किससे या किस क्षेत्र में जीता? तो ऐसे पाँच छः छोटे एमसीक्यूज इसमें से बन सकते हैं। चलिए, तो फाइनली ये जो सेक्शन है यहाँ पर ख़त्म हो जाता है। क्वेश्चंस कुछ हैं उसको देख लेते हैं। मोर महापौर मोर द्वार कार्यक्रम की शुरुआत किस नगर निगम के द्वारा की गई है? तो ये पहला क्वेश्चन है। अगला जो क्वेश्चन है क्या है, छत्तीसगढ़ में नगर वन परियोजना की शुरुआत कहाँ की गई? तो ऑप्शंस दिए छः हैं आपको। अगला थर्ड क्वेश्चन, झुमका आइलैंड कहाँ पर स्थित है? तो फिर से ऑप्शन दिए हुए हैं। चौथा, सही कथन चयन करना है। स्कूलों में शनिवार का दिन बैगलेस होगा, प्राइमरी और मिडिल स्कूल के बच्चे इस दिन बिना बस्ते के स्कूल जाएंगे। पांचवा क्वेश्चन क्या है, तो मोर आखर और स्पोर्ट्स फॉर डेवलपमेंट के बारे में सही कथन का चुनाव करना है। कथन दिए हैं आपको बताना है। और फाइनली लास्ट क्वेश्चन क्या है, पौधों का भी सुपोषण कार्ड बनाने की ये जो पहल है किस ज़िले में की जा रही है? ऑप्शंस आपके सामने हैं। डन। चलिए, तो ये था आज का वीडियो। आपसे रिक्वेस्ट करता हूं मैं कि जो क्वेश्चंस मैंने दिए हैं उन क्वेश्चंस को क्या करिए, आप लोग प्रैक्टिस करिए। साथ में एमसीक्यूज़ जो हैं उसको ज़रूर कमेंट में आप लोग मुझे बताएं कि उसके क्या-क्या सही आंसर होने चाहिए। वैसे तो अगले वीडियो में मैं इन एमसीक्यूज़ को डील करूँगा ही। चलो, तो अब से आपका वीडियो जो है वो रेगुलर हो जाएगा। फिर से बता दूं, जून का वीडियो बाद में डाल दूंगा मैं, अभी फ़िलहाल यहाँ से पढ़िए आप सभी। चलो, तो आप सभी से मुलाकात होगी मिले अगले वीडियो में, तब तक ले क्या है, thank you and take care.